नमस्कार, संस्कृति आईएएस के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। आप सभी कल से एक वीडियो बहुत बार देख रहे हैं जहां पर एक युवक ने आठ बार बीजेपी को वोट दिए। ये जो घटना हुई है ये आपके अलीगंज विधानसभा की हुई है, बूथ संख्या 334। तो एक बार हम वीडियो देख लेते हैं पहले चल करके कि क्या है इस वीडियो में और इसके पश्चात किन धाराओं के तहत यहाँ पर उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया गया है और साथ ही साथ किन परिस्थितियों में दोबारा चुनाव कराए जाएंगे। फिलहाल यहाँ पर दोबारा चुनाव कराने की बात कही गई है, तो अब यहाँ पर डेट निकलेगी दोबारा से कब चुनाव होंगे। अब देख लेते हैं, एक बार ये वीडियो मैं आपको शो करूंगी ताकि आप समझ सके कि कैसे ये घटना हुई है। तो ये आपको यहाँ पर वीडियो दिखाई दे रहा है, ये होती है आपकी मशीन, ये वीवीपैट आपको दिखाई दे रहा है, वो ईवीएम मशीन है। यहाँ पर व्यक्ति ने एक बार वोट डाला, इसके बाद ये दोबारा वोटिंग करते हैं, तीसरी बार वोटिंग करते हैं, चौथी बार, पांचवी बार, और साथ ही साथ अपने हैंड गेस्चर से उन्होंने एक दो तीन चार करके भी दिखाया है। पांच बार वोट देने के बाद ये बूथ से बाहर चले जाते हैं। इसके बाद छठवीं बार दोबारा से बूथ में एंटर करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि बूथ के अंदर कैमरा ले जाना मना होता है, यानी कि फोन ले जाना मना होता है। फिर भी ये अपने साथ फोन लेकर के गए। इन्होंने बाकायदा अपना वहां पर आईडी कार्ड भी दिखाया है कि ये मेरा आईडी कार्ड है, और उसके बाद दोबारा अंदर आकर के इन्होंने आठ बार वोट दिया। टोटल इन्होंने संख्या बताते गए अपनी कि कितनी बार हम वोट दे रहे हैं। चूंकि ये बहुत ही ज्यादा गंभीर मामला है, ठीक है, कि कैसे एक आप देखते हो कि लोकतांत्रिक देश में इस प्रकार की घटनाएं देखने को मिल सकती हैं और क्या-क्या इसमें चीजें शामिल हैं। यहाँ पर नया कोर्स हमारा शामिल है, तो इस समर सेल के बारे में यहाँ पर आपको 50 से 75% तक डिस्काउंट दिया जा रहा है। अन्य जानकारी आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी। आगे आ जाते हैं। तो यही वीडियो था फर्रुखाबाद का जो बहुत ही ज्यादा वायरल हो रहा था और इसी के बारे में विस्तार से हम चर्चा करने वाले। पहले तो इन पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है भारतीय दंड संहिता की धारा 171 एफ और 419 के तहत। साथ ही साथ इनके पिताजी पर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 128, 132 और 136 के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। मामला क्या है, चलिए देखते हैं। तो ये तो था मामला जो मैंने आपको बता दिया, एटा जिले का था, फर्रुखाबाद लोकसभा क्षेत्र था ये, ठीक है। यहाँ पर एक ही व्यक्ति ने ईवीएम पर लगातार वीडियो डालने, जो इनका वोट था, वोट डालने का वीडियो इंटरनेट मीडिया पर प्रसारित हो गया। आगे चलते हैं, अब प्रमुख बिंदु इसमें क्या थे देखिए। यहाँ पर मुख्य निर्वाचन अधिकारी नवदीप रिणवा ने इस बूथ पर पुनर्मतदान की सिफारिश करी है। किसके सामने? चुनाव आयोग के सामने कि यहाँ पर दोबारा मतदान होने चाहिए। हम आए दिन सुन रहे थे कि बीजेपी क्या कर देती है कि वहां पर वीवीपैट मशीन को हैक कर लेती है। साथ ही साथ यहाँ पर कई बार बताया भी गया था चुनाव आयोग के द्वारा कि कुछ इसमें टेक्निकल ऐसी चीजें होती हैं जिससे हम इस मशीन में एक ही व्यक्ति दो चार बार वोट दे सकता है, लेकिन इस चीज को लगातार नजरअंदाज किया जा रहा था। बैलेट पेपर पर चुनाव कराने की बात की जा रही थी, कई बार कहा गया कि बैलेट पेपर पर चुनाव होने चाहिए, ईवीएम मशीन पर चुनाव नहीं होने चाहिए क्योंकि ये हैक भी हो जाती है। चलिए आगे देख लेते हैं। जब ये घटना हुई तो इसके पश्चात वहां पर जो भी बूथ केंद्र में लोग मौजूद थे और वहां पे जितने भी अधिकारी मौजूद थे, सबसे पहले तो उनको निलंबित कर दिया गया है वहां से कि आपके रहते हुए कैसे कोई व्यक्ति अंदर फोन ले जा सकता है, वो भी वो लड़का जो कि नाबालिग है अभी, ठीक है। वीडियो में कई बार मतदान करते दिखाई देने वाला राजन सिंह पुत्र अनिल सिंह गांव खिमेरिया परमान के रहने वाले हैं, ठीक है। राजन सिंह के पुत्र हैं, नाम इनका क्या है, अनिल सिंह है, ये गांव खिमेरिया परमान के रहने वाले हैं, ठीक है। इस पर भारतीय दंड संहिता की धारा 71 एफ और 419 के तहत इनको गिरफ्तार किया गया है। साथ ही साथ इसमें जो राजन सिंह है, इस पर जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 128, 132 और 136 के तहत आरोप दर्ज किए गए हैं। अभी मैंने एक बात बोली थी यहाँ पर कि ये नाबालिग है, रीजन ये है कि 18 साल में हमें वोट देने का अधिकार मिलता है, लेकिन जो बालिग यानी कि शादी विवाह की उम्र है तो उसको अब सरकार ने बढ़ा दिया है, 21 और 23 कर दिया है। इस अकॉर्डिंग अभी ये नाबालिग है, लेकिन वोट देने की उम्र जो है वो आपकी 18 वर्ष है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें भारतीय दंड संहिता के प्रभाव और क्या इससे चीजें होने वाली है और किस किस प्रभाव में किस किस धारा में क्या बात कही गई है। देखिए धारा 171 एफ आपकी कहती है कि चुनाव के अनुचित प्रभाव या दिखावा करने के लिए यहाँ पर सजा का प्रावधान दिया गया है कि यदि चुनाव में जस्ट दिखावा किया जा रहा है या वहाँ का प्रबंधन जो है अनुचित तरीके से कोई कार्य किए गए हैं, तब यहाँ पर उसको क्या है, सजा दी जाएगी। धारा कौन सी है, 171 एफ। अब इसमें क्या क्या चीजें हो सकती हैं, सबसे पहले तो आपको एक वर्ष तक के लिए कारावास होगा और साथ ही साथ या जुर्माना लगाया जाएगा, और या तो दोनों ही हो सकते हैं। और कोई भी चुनाव में अनुचित प्रभाव या दिखावा करने का अपराध इसके तहत लगाया जाता है और जैसे मैंने बताया कि कारावास या एक साल का जुर्माना हो सकता है। अब धारा 419 आपकी क्या कहती है जो इन पर लगाई गई है, जिसके तहत ही गिरफ्तार किए गए हैं, कि कोई भी चुनाव में प्रतिरूपण द्वारा छल करेगा तो उसे 3 वर्ष तक कारावास होगा, जुर्माना होगा या तो, और या तो दोनों ही उसके ऊपर आरोपित किए जा सकते। चूंकि क्या है, ये एक संगीन अपराध है कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, पूरी की पूरी इससे तो डेमोक्रेसी हिल सकती है ना, कि कोई एक व्यक्ति जो है वो 8 बार वोट दे करके आ रहा है, वीडियो भी बना रहा है, फोन भी पोलिंग बूथ के अंदर लेकर के जा रहा है, तो वहां पर बैठे हुए जो भी लोग थे उनके ऊपर क्वेश्चन उठता है। वहां पर जितने भी उस टाइम चुनाव करवा रहे थे सबको सस्पेंड किया गया है और सबके खिलाफ यहाँ पर एक्शन भी लिए गए हैं। आगे बात कर लेते हैं इसमें लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की बात करें तो ये किस लिए बनाया जाता है और क्या-क्या इसमें चीजें शामिल हैं। तो धारा ये कहती है कि मतदान की गोपनीयता बनी रहे, इसका उल्लंघन ना किया जाए, ठीक है। तभी तो एक एक व्यक्ति अंदर जाता है, वोट देता है जा करके, और किसी को ये भी नहीं बताता है। वो भले अपने घर में डिस्कस करेगा जा करके क्या किया, कैसे किया, किसको वोट मैंने दिया, लेकिन जो चुनाव जिस दौरान हो रहा है उस, उस दौरान गोपनीयता बनाए रखना क्या है, वहां के लोगों का दायित्व होता है, जो भी पोल करवा रहे हैं, जो कि जो भी पोल बूथ पर बैठे हुए हैं, ठीक है। प्रत्येक अधिकारी, क्लर्क, एजेंट या अन्य व्यक्ति जो चुनाव में वोटों की रिकॉर्डिंग या गिनती के संबंध में कोई कर्तव्य का पालन करता है, मतदान की गोपनीयता को बनाए रखेगा और बनाए रखने में सहायता करेगा, ठीक है। यही बात मैंने बताई कि जहां जितने भी लोग होंगे उन पर यह दायित्व है। आगे, कोई भी व्यक्ति इस प्रावधान का यदि उल्लंघन करेगा तो इसके तहत सजा दी जाएगी, तीन महीने की कैद होगी उसे, जुर्माना लगाया जाएगा और या फिर दोनों ही चीजें यहाँ पर इंपोज करी जा सकती हैं। आगे देख लेते हैं अब धारा 135 क्या कहती है, जिसके तहत मुकदमा दर्ज हुआ कि कोई व्यक्ति जो मतदान केंद्र पर मतदान के लिए निर्धारित समय के दौरान कदाचार करता है, अब कोई है बदतमीजी करने लगता है वहां पर जो लोग मौजूद हैं, ठीक है, साथ ही साथ ज्यादा समय ले रहा है, ज्यादा समय इंटेक कर रहा है, कोई व्यवस्था जो बनाई गई उस व्यवस्था का उल्लंघन कर रहा है, बाई चांस व्यवस्था बनाई गई कि इधर जो है महिलाएं वोट देंगी, इधर पुरुष वोट देंगे, या फिर इधर विकलांग जाएंगे, विकलांगों की लाइन अलग से लगी होगी, तो यहाँ पर कुछ व्यवस्थाएं होती हैं उस पोलिंग बूथ की, यदि उनका अनादर करता है, वहां पर तमाशा खड़ा करता है, बदतमीजी करता है वहां पे जो लोग बैठे होते हैं, तो यहाँ पर पीठासीन अधिकारी के वैध निर्देशों का पालन नहीं करता है, तब जाकर के यहाँ पर धारा 135 लगाई जाएगी। और पीठासीन अधिकारी की अनुमति के बिना मतदान केंद्र के अंदर घुसने का प्रयास करता है तो क्या होगा कि तीन महीने की कैद हो सकती है उसको, या जुर्माना लगाया जाएगा, या दोनों से उसको दंडित किया जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं धारा 136 क्या कहती है कि किसी भी नामांकन पत्र को धोखाधड़ी के विरूपित करने या फिर धोखाधड़ी से नष्ट करने पर छह महीने तक की कैद होगी, जुर्माना होगा, या फिर दोनों ही यहाँ पर दंड के तौर पर भुगतने पड़ सकते हैं। ये इसके तहत यहाँ पर किया जाता है कि नामांकन पत्र में यदि धोखाधड़ी की जा रही है, नाम चेंज करके, मान लीजिए कि उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई राजू नाम का व्यक्ति खड़ा है, अब उसके नाम का चेंज कर दिया गया, चेंजमेंट कर दिया गया, वहां पर किसी और का नाम लिख दिया गया, नाम से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम की गई, तो वहां पर यह भी चीजें हो सकती हैं। चलिए, अब कब होता है पुनर्मतदान, किन किन स्थितियों में पुनर्मतदान कराया जाता है। पुनर्मतदान सिर्फ यहाँ पर नहीं हो रहा है, अभी आप देखोगे कि तीन और कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं जहां पर पुनर्मतदान किए जाएंगे। मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश यहाँ पर पुनर्मतदान किए जाने वाले हैं, कहीं पर हो चुके हैं, ठीक है। तो इनको भी हम समझेंगे कि मणिपुर में कब हुए या कैसे होंगे, अरुणाचल प्रदेश में क्यों किए गए थे या कब होंगे, या फिर मध्य प्रदेश में कब किए गए थे। तो यहाँ पर ये कुछ दो तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां पर पुनर्मतदान की बात की गई है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। तो चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ की धारा कौन कौन सी है, अट्ठावन दो और अट्ठावन ए दो, इसके तहत क्या करती है, पुनर्मतदान करा सकती है। तो कौन कौन सी धारा है, अट्ठावन धारा अट्ठावन टू और अट्ठावन ए टू, इसके तहत। तो पुनर्मतदान तब होता है जब सामान्य मतदान प्रक्रिया किसी भी कारण से क्या हो रही है, बाधित हो रही है। अब उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, वहां पर दंगा हो जाए, पोलिंग बूथ को तोड़ दिया जाए, वहां पर कोई ऐसा प्राकृतिक उस समय कोई समस्या आ जाए, आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो जाए, साथ ही साथ फर्जीवाड़ा वहां पर हो जाए, जैसे कि यहाँ पर आठ बार वोट दे दिए गए तो यहाँ पर ये फर्जीवाड़ा देखने को मिला, फर्जीवाड़ा हो जाए, तो इन परिस्थितियों में आप देखोगे दोबारा से वोटिंग हो सकती है। तोड़फोड़, ईवीएम छीन लेना, बूथ कैप्चरिंग, प्राकृतिक आपदाएं या फिर उम्मीदवार की मृत्यु, ठीक है। यदि ऐसा होता है तो दोबारा से वहां पर क्या किया जाएगा, चुनाव करवाया जाएगा, ठीक है। अब जानबूझकर तोड़फोड़ करना, इसके तहत कौन सी धारा लगती है और कैसे चुनाव होते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर धारा अट्ठावन ए के तहत चुनाव आयोग किसी मतदान केंद्र पर मतदान को शून्य घोषित कर सकता है। जैसे कि अब इस फर्रुखाबाद के अलीगंज विधानसभा बूथ संख्या 334 के मतदान को शून्य घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। अब किसी अनाधिकृत व्यक्ति के गैर कानूनी तरीके से कोई ईवीएम मशीन ही छीन करके लेके चला गया वो, तब, या फिर कोई भी ईवीएम गलती से या जानबूझ करके किसी ने नष्ट कर दिया या ईवीएम खो गई या उसके साथ छेड़छाड़ करी गई, जैसे कि यहाँ पर अभी की गई है, ऐसे इस परिस्थिति में वोटों की रिकॉर्डिंग के दौरान किसी भी ईवीएम में यांत्रिक खराबी यदि आ जाती है कि वोट रिकॉर्ड हो रहे थे उसमें कोई यांत्रिक प्रॉब्लम आ गई, तब दोबारा से वहां पर क्या होंगे, वोट करवाए जाएंगे, ठीक है। अब बूथ कैप्चरिंग के तहत कैसे होता है, तो आरपीए की धारा 135 ए के तहत यदि बूथ कैप्चरिंग में किसी भी व्यक्ति या फिर व्यक्तियों द्वारा निम्नलिखित में से भी कोई भी गतिविधि होती है तब दोबारा से चुनाव करवाया जा सकता है। अब क्या है, जैसे कि मतदान केंद्र पर कोई गन बारूद वारूद लेकर क्या है और उसका कब्जा कर ले, तब क्या होगा, पहले तो उस स्थिति को सामान्य किया जाएगा और फिर दोबारा से चुनाव करवाए जाएंगे, ठीक है। मतदान केंद्र पर कब्जा करना, केवल अपने या अपने समर्थकों को ही मतदान देना, ठीक है, कि वहां पे कहा जाए कि गन लेकर के एक इंसान खड़ा है और कह रहा है कि सिर्फ उन्हीं को वोट देना है तुम्हें, बाकी अगर तुमने किसी को वोट दिया तो आपको गोली से उड़ा देंगे, जो कि हम कई बार टीवी वगैरह में देखते भी हैं, ठीक है, कि उसके खिलाफ कोई खड़ा ही नहीं होता है, क्यों नहीं खड़ा होता है कि मार देगा, ठीक। तो यहाँ पर इन सारी चीजों में दोबारा किया जा सकता है और इसको हम बूथ कैप्चरिंग कहते हैं। किसी भी मतदाता को डराना धमकाना, जो मैंने बताया, किसी मतगणना स्थल पर कब्जा कर लेने से वोटों की गिनती को प्रभावित कर देना, जब गिनती हो रही हो तो वहां पर सबको डरा धमका दिया जाए, कोई भी गतिविधि होगी तो ये कार्य होगा। इसके तहत कम से कम आपको एक वर्ष की सजा हो सकती है, जिसे आम लोगों के लिए तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। और यदि ऐसा होता है और यहाँ पर बात की जाती है तो आम लोगों के लिए तीन साल तक इसको बढ़ाया जा सकता है। सरकारी कर्मचारियों के लिए यह सजा पाँच साल तक बढ़ सकती है, ठीक है। यदि कोई आम व्यक्ति ऐसा कार्य कर रहा है तो तीन साल।
बढ़ाई जा सकती है। और कोई सरकारी व्यक्ति यदि कार्य कर रहा है तो कितने साल? पाँच साल बढ़ाई जा सकती है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब इसमें प्राकृतिक आपदाएं यदि घटित हो जाती हैं वहां पर, ये बहुत सारे आप देख रहे हो, जैसे मणिपुर हो गया, ठीक है, हिमाचल प्रदेश हो गया, वहाँ पर यदि कोई पोलिंग बूथ हैं जो बहुत एल्टीट्यूड पे आपके स्थित हैं, वहाँ पर लैंडस्लाइड हो गई, कोई भी प्राकृतिक घटना घटित हो गई उस दौरान, तो दोबारा से वहाँ पर मतदान होंगे इस स्थिति में। ठीक है, भयंकर बाढ़, तूफान, इस जैसी कोई भी आपदाएं आ जाती हैं, ईवीएम मतदाता सूची जैसी आवश्यकता, जो मतदान सामग्री है वो वहाँ नहीं पहुँच पा रही है, तो इस स्थिति में दोबारा से होंगे। अब इसमें क्या होगा कि ईवीएम में खराबी या किसी अन्य कारण से निर्धारित समय से दो घंटे के भीतर मतदान शुरू नहीं हो पाना। यदि यहाँ पर यह भी देखा जाता है कि निर्धारित समय पर दिया गया है कि अब से मतदान शुरू होंगे और उसके मतदान मान लीजिए कि बारह बजे से शुरू होना था, ठीक है, बारह से दो हो गया, अब दो घंटे तो यहाँ पर कंप्लीट हो गए, दो के बाद अब वोटिंग नहीं होगी, उस दो घंटे तक इंतजार किया जा सकता है, उसके बाद नहीं किया जाएगा। ठीक है, दो घंटे के भीतर वो वोटिंग होनी ही चाहिए। चलिए अब मान लीजिए कि दो लोग ऐसे खड़े हुए जिसमें से एक बहुत पावरफुल है, दूसरा था वो निर्दलीय दलित था, तो उसको मरवा दिया गया वोटिंग के दौरान, या फिर उसकी डेथ हो गई किसी अन्य कारणों से, तो दोबारा से वोटिंग होगी। जब दोबारा कोई उम्मीदवार आएगा, साथ में खड़ा होगा, देन उसके बाद दोनों को लेकर के वहां पर वोटिंग की जाएगी। ठीक है, उपरोक्त प्रावधान लेकिन तब लागू होगा जब वैध नामांकन वाले उम्मीदवार की नामांकन की आखिरी तिथि को सुबह ग्यारह बजे के बाद मतदान शुरू होने तक किसी भी समय उसकी मृत्यु हो जाती है, तब ही ये हो सकता है। यहाँ पर एक आपको एक्सेप्शन देखने को मिलेगा, तो तभी ये माना जाएगा, वरना नहीं माना जाएगा। और इसके तहत जो धारा है वो आपकी आ जाती है नाइनटीन नाइंटी सिक्स में संशोधित आरपीए की धारा बावन के अनुसार ये चीज होगी। ठीक है, कि जो आखिरी तारीख है उस समय सुबह ग्यारह बजे के बाद मतदान शुरू होने तक किसी भी समय यदि उसकी मृत्यु हो जाती है तब। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। पिछले कुछ समय में जो पुनर्मतदान हुए हैं इनको जान लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर हुए हैं, कैसे कैसे हुए हैं। सबसे पहले बात करेंगे मणिपुर में। यहाँ पर ग्यारह मतदान केंद्रों पर उन्नीस अप्रैल को मतदानों को शून्य घोषित कर दिया गया। ठीक है, और पुनर्मतदान बाईस अप्रैल को यहाँ पर करवाए गए। इसके बाद बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो यहाँ पर आठ मतदान केंद्र थे और यहाँ पर दोबारा से पुनर्मतदान हुए चौबीस अप्रैल को। मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर बैतूल लोकसभा क्षेत्र में भी नौ अप्रैल को एक उम्मीदवार की मृत्यु हो गई थी, इसके कारण चुनाव स्थगित किया गया और इसके पश्चात सात मई को अब वहां पर वोटिंग ठीक है की गई थी। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इन इन जगहों पर दोबारा वोटिंग हुई है आपके इस बार lok sabha chunav 2024 में। अब आपका एक और क्षेत्र जुड़ गया है, that is Uttar Pradesh. ठीक, अंत में आप सभी के लिए प्रश्न, प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किन स्थितियों में भारत का चुनाव आयोग पुनर्मतदान करा सकता है। सबसे पहला है स्टेटमेंट कि ईवीएम को नुकसान पहुंचाने पर, प्राकृतिक आपदाएं, मतदान में अन्य व्यवधान से, किसी मतदान केंद्र पर कब्जा कर लेने पर।
ऊपर दिए गए कथनों में कितने सही हैं? केवल एक, केवल दो, तीनों या कोई भी नहीं। ठीक है, तो आप सभी कमेंट में आंसर ज़रूर बताइएगा। और ये जो अभी प्रोसेस हुआ, आपने देखा कि यहाँ पर कैसे मतदान हो रहे हैं, एक ही व्यक्ति ने चार चार बार मतदान कर दिए, तो इसको लेकर के आपकी क्या चिंताएं हैं, सरकार को इसको लेकर के क्या कदम उठाने चाहिए, क्या चीज़ें होनी चाहिए, आप सभी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।